हेलो दोस्तों, मैं हूं आशा और मेरे चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। friends, आज मैं आप लोगों को कुछ अलग बताने वाली हूं जो आप घर की ही चीज़ों से आसानी से बना सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पे हम ले लेंगे मेरी गोल्ड biscuit और यहाँ पे मैं गुड्डे biscuit भी ली हूँ। तो आप चाहें तो दोनों biscuit एक ही रख सकते हैं या फिर अलग अलग भी इसे रख सकते हैं। मैं यहाँ पे दो तरह का ली हूँ क्योंकि मेरे पास ये दो biscuit थे। तो देखिए अब हम इसे निकाल लेंगे दोनों biscuit को और छोटे छोटे टुकड़ों में से हम तोड़ लेंगे। तो यहाँ देखिए सारे biscuit हमने तोड़ करके और तैयार कर लिए हैं। और अब हम ले लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और उसमें हमको इसे पाउडर बना लेना है। तो यहाँ देखिए मैं अभी इसी में शक्कर पीस करके और तैयार की हूँ, तो वही इसमें लगा हुआ है। तो इसी में धोने की ज़रूरत नहीं है, अब इसी में हम इसे biscuit डाल देंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये ग्राइंड हो चुका है और यहाँ देखिए इसमें मैं पीसी हुई चीनी इस्तेमाल कर रही हूँ। ये biscuit थोड़ा सा कम मीठा होता है मेरी गोल्ड, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा इसमें शक्कर ज़रूर डालें। और यहाँ देखिए रूम टेम्परेचर का मैं यहाँ पर एक गिलास दूध ली हूँ, तो मैं आधे गिलास से ऊपर दूध इसमें ऐड कर दी हूँ और इसको फिर हम ग्राइंडर जार में चला लेंगे। तो यहाँ देखिए ये हमारा पेस्ट बन के और तैयार हो गया है और इतना दूध हमारा बचा हुआ है, मतलब पौना गिलास हमको दूध लगा है और थोड़ा सा दो से तीन चम्मच के अकॉर्डिंग दूध बचा हुआ है। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा दे रही हूँ इस तरीके का, आप देख रहे हैं ना अभी ये कितना फ्लफी दिख रहा है, इसका स्ट्रक्चर देखिए आप कितना बढ़िया ये दिख रहा है। अभी इसमें मैं baking powder या baking soda यहाँ पे नहीं इस्तेमाल की हूँ। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। आप इसमें शक्कर अपने अकॉर्डिंग डालें, जैसा आप खाना पसंद करते हो, ज़्यादा मीठा या फिर कम मीठा। और friends, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, साइड में जो बेल आइकन है उस पर ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अब यहाँ देखिए मैं यहाँ पे आपको केक टिन दिखा रही हूँ, तो मैं इसमें नहीं बनाने वाली हूँ। मैं यहाँ पर ये चाय का पेन था, मैं उसमें बना रही हूँ। आप चाहें तो भगोने में या फिर इस तरीके का कोई भी बर्तन हो तो आप ले सकते हैं। और यहाँ देखिए इस बेचारे को ये कोने में पड़ा हुआ था, तो वही मैं आज इसे उठा के लाई हूँ क्योंकि आज मुझे इसको इस्तेमाल करना है, जो कि इसको कोई पूछता नहीं है। यहाँ मैं ही इसको आज पूछ रही हूँ। तो देखिए अब हम इस पर नमक डाल देंगे और इसे हम फैला लेंगे और इसे हम हीट होने के लिए छोड़ देंगे। बिल्कुल आप यहाँ पर गैस का फ्लेम फास्ट रखिए। तो अब हम यहाँ पे इस बर्तन को ग्रीस कर लेते हैं जिसमें हमको केक बनाना है। मैं यहाँ पे केक बना रही हूँ और इसमें हम लगा देंगे butter paper, थोड़ा सा ऊपर से इसे भी हम ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास butter paper ना हो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा maida छिड़क दें तो भी आपका इजी तरीके से निकल आएगा केक। तो देखिए मैं यहाँ पे लगा दी हूँ और अब हम इसमें डाल रहे हैं यहाँ पे आधे चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ baking soda और एक चम्मच मैं यहाँ पे baking powder और थोड़ा सा इसको एक्टिवेट करने के लिए मैं यहाँ पर आधे चम्मच के अकॉर्डिंग दूध डाल रही हूँ। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमको ज़्यादा इसे नहीं मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हमें इसको रखना नहीं है, इसे तुरंत हमको गैस पे चढ़ा देना है। तो देखिए अब हम इसको इस चाय के पेन के अंदर डाल देंगे। और आप देख सकते हैं ना, बिल्कुल इस तरीके की कंसिस्टेंसी आपकी होनी चाहिए। और इसको हम थोड़ा सा टैप कर लेंगे, जो भी एयर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे। और इसको हमको डायरेक्टली नमक के ऊपर तवे पे इसको चढ़ा देना है। और इसको आप इतने अच्छे तरीके से ढकिए ताकि थोड़ा भी भाप इससे बाहर ना निकले, यानी कि बहुत ही परफेक्ट बैठने वाला बर्तन आप यहाँ पे इस्तेमाल कीजिए। तो देखिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ ऐसा बर्तन जो एकदम अच्छे से इसमें सेट हो गया है। और इसको हम छोड़ देंगे करीब 35 से 40 मिनट के लिए। और अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। friends यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि डिपेंड करता है आपके गैस के फ्लेम पर, आपके बर्तन पे, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम ऊपर नीचे हो सकता है। और आप मेरे चैनल पे जाके पिनाटा केक की भी रेसिपी आप देख सकते हैं। तो देखिए केक हमारा बेक हो चुका है और मैं आपको दिखा रही हूँ चेक करके। तो देखिए मैं यहाँ पे नाइफ डाल रही हूँ तो बिल्कुल क्लीन निकल रहा है नाइफ हमारा, यानी कि केक हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि मैं इसमें बटर कितना कम डाली थी और फूल के आधे से ऊपर हो गया है। तो अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और इधर मैं बना रही हूँ शुगर सिरप यहाँ पे, तो मैं 2 चम्मच यहाँ पे पानी ली हूँ और 2 ही चम्मच मैं यहाँ पर शुगर भी ली हूँ, यानी कि ठंडा ही पानी है, गर्म पानी नहीं है। अब हम इधर देखिए केक ठंडा हो गया है। अब हम इसे साइड साइड से डिमोल्ड कर लेंगे और इसे एक हम प्लेट लगा देंगे और इसे हम इस तरीके से पलट देंगे तो आपका इजली तरीके से केक बाहर निकल जाएगा। अब आपको लग रहा होगा केक जल गया है, लेकिन ये जला नहीं है friends. ये जो हम लगाए थे butter paper ना, वही है नीचे। अभी मैं आपको निकाल के और उसके बाद दिखा रही हूँ। तो ये देखिए ये निकल गया केक। अब अगर आप चाहते हैं तो इसे 2 लेयर्स का भी बना सकते हैं, या फिर आप ऐसे भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं, या फिर बिना डेकोरेट किए भी आप इसे खा सकते हैं। लेकिन देखिए मैं यहाँ पर, मेरे पास ऐसी नाइफ नहीं है, तो मैं यहाँ पर देखिए आपको एक आइडिया बता रही हूँ। आप एक धागा लीजिए, जो रील से आप कपड़े वगैरह सिलते हैं वही वाला, और उसको आप 2 बार फोल्ड कर लीजिए। और इस तरीके से देखिए मैं किस तरीके से इसको कट कर रही हूँ। लेकिन हल्के हाथों को आपको चलाना है। जब आप शुरुआत में शुरू करें तो भी हल्का चलाएं और लास्ट में जाके भी हल्का चलाएं, नहीं तो केक आपका टूट सकता है। तो देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से मैं इसे बाहर ला रही हूँ। आप देख रहे हैं ना किस तरीके से, इसी तरीके से आपको इसे निकाल लेना है और आपका केक 2 लेयर में आसानी से कट के और तैयार हो जाएगा। अगर आप इस तरीके से बनाना चाहते हैं तो देखिए अब धागे को हम साइड में रख देंगे और मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए कट के और तैयार हो गया और दोनों लेयर में अलग-अलग कर दे रही हूँ। तो एक को भी हम साइड में रख देंगे, इसकी ज़रूरत हमको नहीं है। अब यहाँ देखिए मैं एक बड़ा सा कटोरी ली हूँ और उस पर मैं एक थाली लगा रही हूँ ताकि हम अच्छे से केक घुमा करके और उसको हम डेकोरेट कर लेंगे। यहाँ मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा क्रीम इसे नीचे सेट करने के लिए और इस पर हम लगा देंगे फर्स्ट लेयर का और इस पर हम लगा देंगे शुगर सिरप, या फिर पहले आप क्रीम ही लगा लीजिए, शुगर सिरप भी उसके बाद लगा लेंगे तो भी एडजस्ट हो जाएगा। तो मैं अभी यहाँ पे थोड़ा सा क्रीम लगा लेती हूँ।
और अब मैं इसमें लगाऊंगी थोड़ा सा और भी क्रीम और फिर ऊपर से मैं शुगर शुगर सिरप लगाऊंगी। थोड़ा सा क्रीम भी और मीठा हो जाएगा और अच्छे से वो सेट भी कर लेता है। आप सोचते हैं कि क्रीम है तो फिर कैसे अंदर शुगर सिरप जाएगा, लेकिन वो हो जाता है friends. मैंने ऐसा कई बार किया इसलिए मुझे पता है। तो देखिए अब मैं यहाँ पर शुगर सिरप लगा रही हूँ। मैं आपको ये इसलिए दिखा रही हूँ कि कभी ऐसा होता है कि अगर आप भूल जाते हैं तो आप इसे लगा सकते हैं। आप बिल्कुल टेंशन ना लें कि अरे अब तो हम क्रीम लगा दिए तो फिर शुगर सिरप कैसे लगाएंगे, नहीं, ये लग सकता है और आपका केक भी बहुत बढ़िया होगा। इसलिए मैं आपको दिखाने के लिए ही मैं यहाँ पे ऐसा कर रही हूँ। तो देखिए friends, ये शुगर सिरप लग गया है और बाकी का जो है क्रीम हम इस पर लगा लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने क्रीम ये घर में ही बनाया था, मैं किस दिन वीडियो आप लोगों को अपलोड कर दूंगी उसका भी। और अब हम ऊपर से सेकेंड लेयर भी लगा देंगे और इस पर मैं पहले शुगर सिरप लगाऊंगी। ये भी मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि आप चाहें तो इस तरीके से भी इसमें शुगर सिरप लगा सकते हैं और इसको आप हाथों से प्रेस करके अच्छे से सेट करें। तो देखिए इस तरीके से हम इसमें लगा देंगे शुगर सिरप। और जो बची हुई क्रीम हमारी है, हमारे पास क्रीम कम था तो मैं यहाँ पे देखिए आपको बता रही हूँ कि कम क्रीम में भी अच्छा काम हो सकता है और आप इंजॉय कर सकते हैं, या फिर बर्थडे आपका ख़राब नहीं होगा, आप बर्थडे मना सकते हैं। आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, क्रीम नहीं है तो फिर मैं क्या करूँ, मैं आपको दिखा रही हूँ ना। तो यहाँ देखिए मैंने क्रीम इसमें लगा दिया है चारों तरफ से, अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर लें। अब ऊपर से इसको डेकोरेट करने के लिए यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे लिया है desiccated coconut और इसमें अब हम थोड़ा सा कलर डाल लेंगे, फूड कलर। आपको जो भी कलर पसंद हो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर डाल रही हूँ थोड़ा सा, एक पिंच के अकॉर्डिंग, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसको थोड़ा थोड़ा देर रुक रुक करके एक एक सेकेंड और मिक्स करेंगे ना तो ऑयल इसमें से रिलीज होगा और ये आपका अच्छे से इसमें सेट हो जाएगा कलर। तो यहाँ देखिए ये हल्का कलर इसमें आ गया है। तो अब हम इसमें सेट कर देंगे इस तरीके से, साइड साइड से हम पहले लगा देंगे, फिर ऊपर से जैसे भी आपको इजी लगे, आप जैसे भी डेकोरेट करना चाहते हैं आप इससे कर सकते हैं। तो ये नारियल का बुरादा तो सभी घरों में होता है और सबके घर में दूध आता है तो मलाई भी होता है, तो उससे आप क्रीम बना लें। आपको बाहर से मार्केट से कुछ भी लाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है और आप इस केक को आसानी से बना सकते हैं और बच्चों का अपना बर्थडे आप मना सकते हैं। अब यहाँ देखिए मैं यहाँ पे टूटी फ्रूटी लगा रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे चॉकलेट भी लगा सकते हैं, जेम्स भी लगा सकते हैं। डेकोरेट आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये जो मेरे पास चीज़ें पड़ी हुई थी मैंने उसी से यहाँ पे केक तैयार किया है और आप देख रहे हैं ना कितना बढ़िया केक बन के तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। और friends हाँ, और भी ऐसी रेसिपी आपको देखनी है जिसमें पैसे खर्च कम हो और चीज़ आपको अच्छी मिली तो आप Asha Mishra चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो ये देखिए केक हमारा तैयार हो गया है और साइड में जो बेल आइकन है उस पर थोड़ा सा उंगली से ज़रूर आप टच कर दीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ वो नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। अब मैं इसे आपको कट करके दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया केक बन के हमारा तैयार हुआ है। मुझे तो मुंह में पानी आ रहा है क्योंकि मुझे केक बहुत पसंद है।
लेकिन अब आपको दिखा दूं पहले, ये देखिए आप देख सकते हैं ना, कम क्रीम में और बहुत बढ़िया लगता है friends. आप एक बार ज़रूर से बनाइएगा, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपका केक कैसा बना। और मिलते हैं आपके साथ हम नेक्स्ट वीडियो में।